Hello friends, welcome to Shilpa's kitchen and recipes. आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन करी प्रेशर कुकर में। हमारे यहाँ कभी अचानक से गेस्ट आ जाते हैं और हमें बहुत जल्दी होती है कुछ बनाने की, तो हम इस रेसिपी को एकदम झटपट कुकर में बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले इसका मसाला तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने पाँच बड़े चम्मच दही लिए हैं। अब इसमें आधे छोटे चम्मच जीरा पाउडर ऐड करेंगे, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे और एक तिहाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और डेढ़ चम्मच चिकन मसाला और इसे दही से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने मिर्ची अपने हिसाब से डाला है, आप मिर्ची अपने स्वाद के अनुसार डालें। सबसे पहले मैंने गैस को ऑन करके प्रेशर कुकर को गर्म कर लिया है। अब उसमें तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल ऐड करेंगे और आधे छोटे चम्मच जीरा, आधे छोटे चम्मच सौंफ, एक तेज़पत्ता, एक इंच दालचीनी और दो हरी इलायची डालेंगे और इसे तेल में अच्छे से चटकने देंगे। अब इसमें कटे हुए प्याज डाल देंगे। मैंने यहाँ पे दो बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं और एक हरी मिर्च डालेंगे। मिर्च आप अपने हिसाब से डालें और इसे मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट के लिए लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक प्याज को फ्राई कर लेंगे। प्याज को बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि प्याज इवनली फ्राई हो और वो जले नहीं। और प्याज जैसे ही फ्राई हो जाएंगे हम उसमें चिकन को ऐड कर देंगे। मैंने चिकन को अच्छे से पानी से साफ़ कर लिया है। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और इसे चिकन से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चिकन को हाई फ्लेम पे तब तक फ्राई करते रहेंगे जब तक कि चिकन से तेल अलग ना होने लगे। अब चिकन फ्राई हो गया है और तेल चिकन से अलग दिख रहा है। तो अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और एक कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे। मैंने यहाँ एक मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं और इसे भी चिकन से अच्छे से मिक्स करके दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। दो मिनट बाद हम तैयार किया हुआ मसाला ऐड करेंगे जो हमने सूखे मसाले और दही को मिला करके बनाए थे। और अब इसमें कटे हुए फ्रेश हरा धनिया डालेंगे और थोड़ी सी कसूरी मेथी। मैं इसे ऐसे क्रश करते हुए डाल रही हूँ हाथों से और इसे अच्छे से चिकन से मिलाएंगे और हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे चार से पाँच मिनट के लिए। चिकन को बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि मसाला जो है वो अच्छे से फ्राई हो जाए। अब मसाला जो है वो अच्छे से फ्राई हो गया है। अब मैं इसमें एक कप यानी टू फिफ्टी एम एल पानी ऐड कर रही हूँ और एक तिहाई छोटे चम्मच गरम मसाला ऐड कर रही हूँ। इसे चिकन से अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और Pressure cooker का ढक्कन बंद करके दो सीटी आने तक पकाएंगे मीडियम फ्लेम पे। आप इस चिकन की रेसिपी को एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करें और अपना एक्सपीरियंस शेयर ज़रूर करें। अब इसमें दूसरी सीटी लग चुकी है। अब हम गैस का फ्लेम को बंद करके Pressure cooker को ऐसे ही ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब कुकर से सारा प्रेशर निकल चुका है और ये ठंडा भी हो गया है। अब हम ढक्कन खोल के चिकन करी को चेक करते हैं। आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा दिख रहा है और ये खाने में भी उतना ही अच्छा लगता है। अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचे।